Welcome all the viewers. आज का व्याख्यान बीटी एक्ट का पहला व्याख्यान के बाद बीटी एक्ट पर ही दूसरा व्याख्यान होगा। जो लोग पहले वाला व्याख्यान नहीं सुने हैं, उनके लिए मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि लैंड लॉ से संबंधित ये व्याख्यान माला चल रहा है, यानी कि Lecture Series चल रहा है। भूमि से संबंधित जितने भी कानून बिहार में लागू हैं, उसके बारे में विस्तृत जानकारी दी जा रही है। जो श्रोता लोग पहले से जुड़े हुए हैं और सब्सक्राइब किए हुए हैं या बराबर देख रहे हैं, उनको भी इसमें लाभ मिल रहा है। और जो नए श्रोता लोग जुटते जा रहे हैं और बढ़ते जा रहे हैं, जिनका व्यू आ रहा है, कमेंट आ रहा है या जिनका प्रश्न आ रहा है, सबों के लिए ये सूचना है कि ये बीटी एक्ट का आज का जो व्याख्यान है वो पार्ट टू है, माने भाग दो है। पहला भाग में आउटलाइन ऑफ बीटी एक्ट करके दिया गया था कि क्या-क्या चीज़ है, मोटी-मोटी बातें बताई गई थी। और आज कानून के अंतर्गत कौन-कौन सा प्रावधान बनाया गया था बीटी एक्ट में, उसके बारे में बताया जाएगा। जो विधि व्यवसायी हैं, यानी कि अधिवक्तागण हैं या न्यायाधीशगण हैं, उनके लिए ज़्यादा इंटरेस्ट इसमें रहेगा। अगर उनको आवश्यकता होगी किसी विषय पर खोजने के लिए और जानकारी प्राप्त करने के लिए तो आसानी से खोज सकेंगे। और अन्य श्रोतागण जिनको की जिज्ञासा है कानून जानने का या जिनके पास कोई विवाद है भूमि से संबंधित और उनको न्यायालय के चक्कर लगाना पड़ रहा है, उनको भी इससे आसानी होगी कि क्या उस समय कानून था। पहले के व्याख्यान में ये बता चुके हैं कि समय समय पर कानून बदलते गया और मुख्य रूप से जो जमींदारों के समय का कानून था वो कानून आज के तारीख में व्यवहारिक नहीं रह गया है और व्यवहार में नहीं आ रहा है। फिर भी चूंकि ये व्याख्यान माला है तो आज भाग दो में बीटी एक्ट के लेक्चर का भाग दो जो है उसी पर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे और कुछ प्रश्न जो आए हुए हैं उनका भी उत्तर ये दे देंगे। अब, अब से मैंने ये आ, सोचा है कि पहले जो विषय वस्तु है व्याख्यान का, उस पर व्याख्यान देने के बाद अंत में प्रश्न का उत्तर देंगे। इसके पहले व्याख्यान में सिर्फ़ प्रश्न का उत्तर मैंने दिया था। तो जैसा कि बताया जा चुका है, बिहार टेनेंसी एक्ट, शॉर्ट में इसको बोलते हैं बीटी एक्ट, काश्तकारी, बिहार काश्तकारी अधिनियम, काश्त के बारे में बताया जा चुका है। तो इसमें बहुत सारे चैप्टर के हिसाब से है बना हुआ और बहुत सारा इसमें सेक्शन है जिसको कि धारा बोलते हैं, विधान की धारा है। दो तरह का होता है, विधि और विधान। तो विधि का मतलब हुआ एक्ट और विधान का भी मतलब हुआ एक्ट। लॉ को विधि कहते हैं और एक्ट के बाद रूल बनता है, तो रूल को नियम कहते हैं। और रूल के अलावे रेगुलेशंस होते हैं, उसको नियमन कहते हैं। तो इसमें मुख्य जो नियम है यानी कि विधान है, उसका जो वर्गीकरण किया हुआ है चैप्टर के हिसाब से किया हुआ। तो किस चैप्टर में क्या है इसकी जानकारी देने के बाद जो मुख्य चैप्टर है जिसमें कि ज़्यादा ज़रूरत है आज के तारीख में, जिसकी उपयोगिता है, उस पर अगले लेक्चर में चर्चा करेंगे। तो पहला चैप्टर में कानून का नाम दिया हुआ है, कब से लागू होगा, इसमें प्रयुक्त होने वाले जो शब्द हैं उनका क्या परिभाषा है वो दिया जाएगा, दिया हुआ है। उसी तरह से इसका भाग दो जो है, चैप्टर दो है, चैप्टर दो में रैयत कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में जिक्र है। तो पहले बता ही चुके हैं, रैयत दो तरह के होते हैं, टेन्योर होल्डर जो रैयत भी होते हैं और उनको रेंट कलेक्शन का रहता है अधिकार, और एक हुआ रैयत जो सिर्फ खेत जोतते हैं, और फिर उस रैयत के अंदर अंडर रैयत होते हैं, और सेटल्ड रैयत और ऑक्यूपेंसी रैयत, इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं। दूसरा है चैप, इसके बाद का जो चैप्टर है तीन, उसमें है रेंट को बढ़ाने का अधिकार और उसके संबंधित प्रावधान। ये प्रावधान बनाया गया था जमींदारों के लिए कि अगर वो चाहते हैं बढ़ाना तो मनमानी पहले बढ़ा देते थे तो नहीं बढ़ा सकते। आज के तारीख में इसकी उपयोगिता नहीं है, इसलिए कि सरकार इसको बढ़ाने का कोई काम करती नहीं है। जो रेंट दे रहे हैं दे रहे हैं, इस पर किसी का ध्यान नहीं है और इसके कोई प्रायोरिटी भी नहीं है सरकार के पास आज के तारीख में। और अब तक के ऐसा कोई केस भी नहीं मिला है जिसमें सरकार ने किसी रैयत को नोटिस दिया हुआ कि आपका मालगुजारी कम है, हम इसको बढ़ा देंगे।
हाँ, जो नया रेंट फिक्सेशन होता है, जिसका पहले लगान नहीं लगा है और आज उसके लगान लगाने की प्रक्रिया, जिसको लगान निर्धारण केस कहते हैं या काबिल लगान, वैसा अगर केस होता है तो उसमें सरकार आज के रेट से रेंट फिक्स कर सकती है, वो अधिकार सरकार को है, फेयर एंड इक्विटेबल रेंट। तो उसकी भी प्रोसीजर, उसकी भी प्रक्रिया बनी हुई है कि अगल बगल के उस गांव में जितने भी उसी प्रकार की भूमि है उसका कितना लगान लगता है और उसका रिपोर्ट कर्मचारी से मंगाने के बाद और जो आवेदक है उनको सुनने के बाद उसका लगान निर्धारण होता है। अगर उसमें ज़्यादा लगे रैयत को तो उसका फिर अपील भी किया जा सकता है। तो ये अधिकार तो है, लेकिन पुराने रैयत का जो रेंट है उसको बढ़ाने का कोई मामला प्रकाश में नहीं आया, नया लगान लगाने का आया है। तो ये चैप्टर तीन में इसी के बारे में जितना भी धारा है इसी के बारे में है, तो उसकी आज कोई उपयोगिता नहीं रही, उस बारे में ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद एक चैप्टर चार है। चैप्टर चार में क्या है, रैयत का, सभी रैयत का रेंट फिक्स नहीं होता था, अब कुछ रैयत का रेंट फिक्स होता था। जैसे अगर भावली बताए जिसमें कि प्रोड्यूस क्रॉप का बंटवारा होता था तो कहीं कहीं फिक्स होता था, कहीं वैरी करता था। धान का अगर है तो उसमें बीस सेर लेंगे एक मन में, तो अगर गेहूं है तो उसमें एक मन में दस सेर लेंगे, तो कोई दूसरा अनाज है तो इस तरह के अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग अनाज में अलग अलग सीजन में होने वाले वैरी भी करता था। तो इसीलिए एक अलग चैप्टर बना दिया गया कि वैसे रैयत का के संबंध में क्या क्या प्रावधान रहेगा जो जिसका फिक्स्ड रेंट है, कैश हो या काइंड हो, लेकिन वो फिक्स्ड हो, घटने बढ़ने वाला नहीं है। और उसी में चैप्टर चार में एक चैप्टर बाद में जोड़ा गया जो शुरू में नहीं था, मरम्मत के द्वारा जोड़ा गया है। वो जोड़ा गया है कि अगर कोई टेन्योर होल्डर या कोई रैयत अपना जमीन का बिक्री करता है तो बिक्री करता है तो उसको बिक्री करने के लिए जमींदार से क्या परमिशन लेना पड़ेगा और जमींदार का उसमें क्या अधिकार है, उसके बारे में चर्चा है। तो उसमें यही है कि अगर जमींदार से परमिशन लिया तो जमींदार उसको परमिशन देने के लिए कुछ चार्ज लेता था, उसको बोलते थे लैंडलॉर्ड्स रजिस्ट्रेशन फी। तो लैंडलॉर्ड का कुछ उस पर नियम था जिसके हिसाब से कुछ पैसा, जैसे रजिस्ट्री कचहरी में गया बेचने के लिए तो उतना पैसा उस पर लगता था जो लैंडलॉर्ड के खाता में चला जाता था। और अगर कोई व्यक्ति ज़मीन रजिस्ट्री नहीं करा करके खिस्टा डीड, जो स्टाम्प पेपर पर या सादा कागज़ पर लोग कम वैल्यू का लिख देते थे, चूँकि ट्रांसफ़र ऑफ़ प्रॉपर्टी एक्ट में सौ रुपया से नीचे के वैल्यू का खरीद बिक्री ज़मीन का उस ज़माने में सस्ती था तो बिना लिखित दस्तावेज़ के जवानी हो सकता था। लेकिन जवानी नहीं करके लोग सादा कागज़ पर लिख देते थे या स्टाम्प लगा करके लिख देते थे और इतनी ईमानदारी थी कि उसी को लोग मान जाते थे। तो उसमें लैंडलॉर्ड के लगित में जब जमींदार के यहाँ जाता था कि हमारा लगित में नाम से आज ये हम फलाने रैयत से खरीदे हैं तो जमींदार उसका नहीं चढ़ाता था। क्यों नहीं चढ़ाता था कि लैंडलॉर्ड रजिस्ट्रेशन फ़ीस उसने नहीं दिया। तो लैंडलॉर्ड रजिस्ट्रेशन फ़ीस अलग से वो सरकार का जो स्टैंप ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन चार्ज तो था, जो उस समय के अंग्रेज़ी सरकार के पास जाती थी। जैसे आज बिहार सरकार है तो आज हम रजिस्ट्री कराते हैं कोई डॉक्यूमेंट का तो रजिस्ट्री कचहरी में एक स्टैंप लगता है जिसको स्टैंप ड्यूटी बोलते हैं, और दूसरा रजिस्ट्री का फ़ीस लगता है उसको रजिस्ट्रेशन फ़ीस बोलते हैं। तो ये डायरेक्ट बिहार सरकार के खाता में चल जाता तो उस समय बिहार सरकार के बजाय अंग्रेज़ सरकार था तो अंग्रेज़ सरकार के खाता में चला जाता था। और जो बिचौलिया था जमींदार तो जमींदार को भी उसमें कुछ मिलता था, जिसको कहलाता था लैंडलॉर्ड रजिस्ट्रेशन फ़ीस। अगर ऐसा कानून उसमें प्रावधान बना दिया गया था कि अगर लैंडलॉर्ड का रजिस्ट्रेशन फ़ीस जमा नहीं हुआ, यानी कि जो कागज़ का रजिस्ट्री होना चाहिए था, बिना रजिस्ट्री के अगर वो करा लिया, चाहे सेल डीड हो, गिफ्ट डीड हो, will deed हो, जिस तरह का भी करा लिया तो वो लैंडलॉर्ड उसको वैलिड नहीं मानता था। जमींदार उसको वैलिड नहीं मानता था। तो हो सकता है नया जो रैयत बना तो उसको वो मान्यता नहीं दे, उसके बारे में उसमें प्रावधान बना हुआ था। तो आज के तारीख में इसकी कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये लैंडलॉर्ड रजिस्ट्रेशन फ़ीस अब चूँकि इस समाहित हो गया सरकार में, तो इसके बारे में भी विशेष जानकारी की ज़रूरत है। हाँ, पुराना कोई केस हो और जिसमें कोई पुराना दस्तावेज़ हो और उस दस्तावेज़ के बारे में अगर न्यायालय में विवाद हो, तो ऐसा आज के तारीख में बहुत कम देखने को मिलेगा। ये सब ज़मींदारी के पहले का कोई ट्रांसफ़र का डीड हो, कोई दस्तावेज़ हो जिससे ज़मीन खरीद बिक्री हुआ हो, या विल हुआ हो, या गिफ्ट हुआ हो, और उसमें लैंडलॉर्ड का रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं दिया गया, यानी कि वो रजिस्टर्ड डीड नहीं है और उस पर कोई विवाद है, उच्च न्यायालय में हो या प्रथम अपीलीय न्यायालय में हो, चूँकि पुराना केस होगा तो ट्रायल कोर्ट में तो होगा नहीं, तो ये सब एकाक केस हज़ार में कोई मिल सकता है जिसमें ये मामला उठ सकता है, तो उसके लिए उसके प्रावधान के अनुसार वो डॉक्यूमेंट वैलिड नहीं माना जाएगा, उसके बारे में दिया हुआ है। उसके बाद चैप्टर पाँच में है ऑक्यूपेंसी रैयत। ऑक्यूपेंसी रैयत जो था बता ही चुके हैं पिछला व्याख्यान में, जो उसी गाँव का रहने वाला है और उसी गाँव में वो ज़मीन जोत रहा है, बारह साल से ज़्यादा हो गया तो वो ऑक्यूपेंसी रैयत हो गया। वो ऑक्यूपेंसी रैयत के बारे में एक अलग से चैप्टर बना दिया गया कि अगर उसका ऑक्यूपेंसी रैयत का रेंट बढ़ाने का होगा तो वो कैसे होगा। और ऑक्यूपेंसी रैयत के ही चैप्टर में एक इम्पोर्टेंट चैप्टर था और एक एक इम्पोर्टेंट धारा था सेक्शन फोर्टी, जिसको पुराने गाँव में लोग अभी भी बोलते हैं गाँव देहात में, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो भी, जो नहीं पढ़े लिखे वो भी जानते थे कि दफ़ा चालीस हुआ था, दफ़ा चालीस। और दफ़ा चालीस का तो दफ़ा का माने हुआ सेक्शन, सेक्शन का हिंदी हुआ धारा। एक दफ़ा तो अपराध का दफ़ा होता है, ऐसे कोई मर्डर कर दिया था दफ़ा तीन सौ दो, तो वो दफ़ा क्या है, सेक्शन है, धारा, यानी कि एक पर्टिकुलर कानून की धारा है। तो बीटी एक्ट का धारा चालीस, उसी को दफ़ा चालीस बोलते थे। तो दफ़ा चालीस इसलिए बनाया गया था कि ज़्यादातर जो रेंट जमींदार लेता था वो फसल पर लेता था, माने काइंड रेंट, फसल ही बांट के लेता था। अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग रेट था, उसमें झंझट होता था, जैसा भी बता दिए थे भौली दानाबंदी के बारे में पिछला लेक्चर में। तो उसको एक अधिकार दिया गया रैयत को कि आपको अगर परेशानी है, कैश रेंट देना चाहते हैं तो आप आवेदन कीजिए और उसके बाद आपको गल्ला में जो देना पड़ता था, प्रोड्यूस में जो देना पड़ता था, वो नहीं देके आपको रुपया में देने का मिलेगा। तो उसको बोलते थे रेंट कम्यूटेशन। तो रेंट कम्यूटेशन के लिए मुकदमा होता था, उसके लिए पदाधिकारी नियुक्त किए गए थे। तो उस समय दफ़ा चालीस के हाकिम बोलते थे लोग बोलचाल की भाषा में, दफ़ा चालीस के हाकिम है, दफ़ा चालीस के। तो चूंकि एक बार पूरे बिहार राज्य में करना पड़ा था और उतना सरकार के पास पदाधिकारी नहीं थे, तो वो एडहॉक बहाली हुआ था, उसमें कुछ वकील लोग भी बहाल हुए थे दफ़ा चालीस में। तो उस समय जो रैंक होता था डिप्टी कलेक्टर का, उससे नीचे का रैंक उनको दिया जाता था, वो सब डिप्टी कलेक्टर कहलाते। आज के तारीख में सब डिप्टी कलेक्टर नहीं होता। अभी जितने बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से बहाल होके जाते हैं, इसमें बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से प्रशासनिक सेवा में, बिहार प्रशासनिक सेवा में, तो वो सब डिप्टी कलेक्टर रैंक के होते हैं। इसीलिए देखिए जो रेवेन्यू का इंचार्ज होता है उसको कहते हैं deputy collector land reforms, DCLR इसको शॉर्ट में कहते हैं। तो अंचल अधिकारी भी डिप्टी कलेक्टर है और डीसीएलआर भी डिप्टी कलेक्टर है, एसडीओ भी डिप्टी कलेक्टर है। वो रैंक आगे पीछे सीनियरिटी के हिसाब से ही सब पोस्टिंग होता है।
लेकिन एक ही कैडर है डिप्टी कलेक्टर। और उस समय दफ़ा चालीस समय में बहुत से जो बहाल हुए थे डायरेक्ट एडहॉक अपॉइंटमेंट में, उन लोग सब डिप्टी कलेक्टर रैंक था। और बाद में उनको जब मर्ज कर गया उनका कैडर तो धीरे धीरे कुछ दिन तक कंटिन्यू करने के बाद उन लोग को डिप्टी कलेक्टर बना दिया गया। उसमें से कुछ लोग उस ज़माने में एसडीओ तक पहुँचे हैं और कुछ एडिशनल कलेक्टर तक भी पहुँचे हैं, पहुँच करके रिटायर कर गए। तो ये आज के तारीख में सभी जितना भी रेंट लगता है, सब लगता है नकदी, यानी कि कैश रेंट। तो अब इसका कोई प्रावधान जानने की आवश्यकता नहीं है। उसका चैप्टर छः में बनाया गया नन ऑक्यूपेंसी रैयत। नन ऑक्यूपेंसी रैयत यानी कि जो बारह साल इसका नहीं हुआ है तो उसके बारे में क्या प्रावधान है, उससे संबंधित उसमें सब धारा जोड़ा गया है। उसके बाद चैप्टर जो है सबसे इंपॉर्टेंट है चैप्टर सात, जिसके बारे में पिछले व्याख्यान में मैंने प्रश्न आया था सेक्शन 48 का बटेदारी वाला, तो उसका जवाब भी दिया था। जो लोग नहीं सुने हैं उसको फिर से देख करके सुने। तो ये अंडर रैयत का संबंधित ये चैप्टर है। ये चैप्टर में सेक्शन 48 से लेके उसमें A B C D E F G H I तक है और 49 ए तक सेक्शन है। बहुत सा धारा है। एक छोटा सा चैप्टर है लेकिन उसमें कई धारा है। पूरे बटेदारी से संबंधित अधिकार और कर्तव्य और उसका विवाद और उसका निपटारा कैसे होगा, इसके लिए एक छोटा सा व्याख्यान अलग से दिया जाएगा, ताकि जहाँ भी इस तरह का विवाद हो, या तो रैयत है या अंडर रैयत है, दोनों को लाभ उससे पहुँचे, जानकारी मिले, उसको अगले लेक्चर में बताया जाएगा। लेकिन ये जान लीजिए कि अंडर रैयत से संबंधित यानी बटेदार से संबंधित जो चैप्टर है, चैप्टर सात, उसमें सेक्शन अड़तालीस में ए बी सी डी से लेकर के उनचास ए तक है। उसके बाद दूसरा एक सेक्शन है जो बाद में जोड़ा गया था बी टी एक्ट में अमेंडमेंट होके, वो चैप्टर सात का ही ए है और बी है, दो उसमें ऐड किया गया। ये प्रोटेक्टेड टेनेंट के बारे में कहता है। ये सेक्शन उनचास से लेकर के सेक्शन आपका है उनचास S A B C D करके था, उसी में बना दिया गया। एक्चुअली एक ही सेक्शन को कई सेक्शन में बांट करके उनचास A B C D E F G इसे इसे करके उनचास एस तक कर दिया गया। तो ये प्रोटेक्टेड टेनेंट किसको कहते हैं, इसका एक छोटा सा उदाहरण पिछले व्याख्यान में दिए थे। प्रोटेक्टेड टेनेंट का उसमें डिफिनेशन दिया हुआ है। तो इसके बारे में अंडर रैयत के और प्रोटेक्टेड टेनेंट का ये दोनों मिला करके एक व्याख्यान में विस्तृत जानकारी दी जाएगी, जिसकी आज भी आवश्यकता है और प्रासंगिक है।
उसका चैप्टर आठ है, चैप्टर आठ में है रेंट रोल कैसे बनेगा, रेंट सूट से संबंधित जो उस समय प्रावधान था वो सेक्शन पचास से लेकर पचहत्तर है। और चैप्टर नौ में है, चैप्टर नाइन में है बहुत सा धारा जो लैंडलॉर्ड का क्या उत्तरदायित्व था उस जमाने में, टेनेंट के भलाई के लिए कौन कौन सा काम कर सकता था, यानी कि लैंड के इम्प्रूवमेंट से संबंधित था। जैसे कि गांव में सिंचाई की व्यवस्था करना है तो तालाब है तो तालाब का मेंटेन करना, तालाब नहीं है तो तालाब बनवाना, आहर, पोखर, नहर वगैरह की व्यवस्था करना, नदी है तो नदी से पैन कैसे जाएगा, उसका पटवन कैसे होगा, उसका सफाई करना, अगर नहर पहले से है क्षतिग्रस्त हो गया तो उसका जो दोनों किनारा है उसको मिट्टी भरवाना, इस तरह का जो भी होता था उसको उस ज़माने में बोलते थे मिट्टी गलमदादी का काम जमींदार का है। और जमींदार उसमें पूंजी लगाता था ताकि रैयत फसल उपजा सके और उपज होगा तब ना जमींदार को मिलेगा। क्योंकि ज़्यादातर तो रेंट जो था फसल के ऊपर ही रेंट लगता था, तो उपज होगा फसल का तब ना लैंडलॉर्ड का भी आधा होगा। मान लीजिए कि सिंचाई की व्यवस्था कर दिया, जहाँ सौ मन हो रहा था वहाँ दो सौ मन हो गया, तो उसका अगर आधा लैंडलॉर्ड को मिलेगा तो एक सौ मन का फायदा था। इसलिए इसके संबंधित में पूरा प्रावधान बनाया हुआ था लैंडलॉर्ड एंड टेनेंट के बारे में। उसके अलावे आप देखिएगा कि एक और चैप्टर बना गया दस, और नौ में भी दिया गया है लैंडलॉर्ड के इम्प्रूवमेंट के साथ साथ मेजरमेंट और इजेक्टमेंट, किसी को खाली कराना है तो उससे संबंधित बहुत सारा सेक्शन उसमें है, सेक्शन छिहत्तर से लेकर के एक सौ। तो ये ये सब आज के तारीख में कोई उसका प्रसंग नहीं आता है, इसलिए उस पर विशेष चर्चा नहीं करेंगे। हाँ, इस पर चर्चा जरूर करेंगे। चैप्टर दस, चैप्टर दस जिसके पिछले व्याख्यान में बताए थे कि जो सर्वे हुआ है वो चैप्टर दस में उसके बारे में पूरा विस्तृत प्रावधान बना गया है। चैप्टर दस यानी कि सर्वे रिकॉर्ड ऑफ राइट, ये चैप्टर दस में सर्वे ऑफ रिकॉर्ड, इस पर एक व्याख्यान पूरा अलग से होगा। और आपको जानकारी के लिए बता देते हैं कि एक साल पहले का पुराना लेक्चर मेरा देखिएगा तो B.T.Act पर बहुत विस्तृत एक लेक्चर है। वो ज़्यादातर लेक्चर पहले जो एकेडमी में दिया गया है ट्रेनिंग प्रोग्राम में, वो बहुत सा लेक्चर इंग्लिश में है। तो जो श्रोतागण विधि व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और अधिवक्ता के अलावे जो न्यायाधीशगण हैं जो इंग्लिश प्रेफर करते हैं या इंग्लिश अच्छी तरह समझ सकते हैं, हालांकि उसमें भी बहुत धीरे धीरे बोले हैं, तो वो लेक्चर पुराना भी इसके साथ साथ सुन लें तो आपका नॉलेज और ज़्यादा इनरिच हो जाएगा। और बहुत सा विषय जो है यहाँ पर बोले हैं और वहाँ पर बोले हैं, दोनों मिला करके आपका मैटर और बढ़ जाएगा। हो सकता है कि कुछ वहाँ जो बोले हो यहाँ नहीं बोले हो, किस कंटेक्स्ट में बोले हो और किस प्रश्न के उत्तर के संदर्भ में बोले हो, इसलिए अंतर हो सकता है। कानून में तो कोई अंतर नहीं, प्रावधान में कोई अंतर नहीं, उसकी व्याख्या में कोई अंतर नहीं। जो उस समय व्याख्या बताए होंगे सर्वे खतियान या सर्वे रिकॉर्ड का, उसी व्याख्या को आज भी बताएंगे, कल भी बताना हुआ तो चूंकि कानून तो वही है, जब कानून में कोई बदलाव हुआ तो फिर बदलाव के बारे में बताए होंगे, लेकिन दोनों मिला के पढ़ने से सम्यक ज्ञान प्राप्त हो जाएगा और उसके बारे में सही सही जानकारी मिल जाएगी। और उसमें भी कुछ लेक्चर मिलेगा जिसमें कि हिंदी अंग्रेजी मिला हुआ है, इसलिए उस पर भी जो लोग इंटरेस्टेड हैं वहाँ पर भी जा कर के पुराना लेक्चर में खोज करके देख सकते हैं। तो ये सर्वे की प्रक्रिया जो चैप्टर टेन में है उसमें उसका दो पार्ट है। सेक्शन 101 से लेके 108 तक जो पार्ट है वो पार्ट है आपका सर्वे खतियान कैसे बनेगा, उसकी क्या मान्यता है, उसका कानून में क्या वैल्यू है, इस सबसे संबंधित है। और दूसरा उसमें कोई अगर गलती हो गया तो उसका क्या सुधार होगा, कैसे होगा, कहाँ पर केस होगा, फिर उसका अपील कहाँ होगा, ये सब संबंधित है। तो एक सौ एक, एक से लेके 108 तक और दूसरा पार्ट है 108 ए से लेके 115 ए तक। ये अलग एक लेक्चर का संपूर्ण विषय है, इस पर एक लेक्चर अलग से दिया जाएगा। उसी के साथ साथ चैप्टर ग्यारह के बारे में बता देंगे। चैप्टर ग्यारह में है जो लैंडलॉर्ड के प्राइवेट लैंड के बारे में। तो लैंडलॉर्ड का प्राइवेट लैंड कौन हुआ? जो लैंडलॉर्ड यानी जमींदार का जो अपना खास जमीन था, कामत, सीर, जिरात, ये सब बता चुके हैं पहले। और बकास्त का भी जो है इसी में है, तो बकास्त पर तो बहुत सारा लेक्चर दे चुके हैं। जो ये सब तीनों में नहीं आता है वो बकास्त है, यानी कि जो लैंडलॉर्ड जोत रहा था। तो इसका जो रिकॉर्ड ऑफ राइट बनेगा, एक रैयत का रिकॉर्ड ऑफ राइट हुआ माने रैयत का एक खतियान बना, और एक जमींदार का जो खतियान बनेगा उसके बारे में इसमें चर्चा है। तो चैप्टर दस और ग्यारह संभव हुआ तो एक लेक्चर में समाप्त किया जाएगा, नहीं तो दो लेक्चर भी आ सकता है। उसके बाद का दो तीन चैप्टर है जो रेंट सूट से संबंधित है और उसमें काफी प्रावधान है, 121 से लेके 177 तक है।
इसकी आज कोई प्रासंगिकता नहीं है और सरकार किसी पर ही नहीं कर रही है। पहले के ज़माने में जमींदार लोग कैसे केस करते थे, किस कारण से केस करते थे, उसमें क्या प्रोसीजर था, कितना दिन के अंदर उसमें केस करना पड़ता था, इस सब के बारे में है। तो आगे जा कर के अगला चैप्टर में उसके बारे में लिमिटेशन के बारे में भी दिया हुआ है कि कितना दिन के अंदर केस करना है। तो इस प्रकार से आप बाकी उसके बाद कुछ मिसलेनियस प्रोविज़न है। तो सब मिला करके बीटी एक्ट का अगर पूरा गहन अध्ययन किया जाए तो आज के तारीख में हम लोगों को, आम जनता को और एक आम अधिवक्ता को इतना ही जानना काफ़ी है कि बटाई से संबंधित क्या कानून है और प्रोटेक्टेड लैंड से संबंधित क्या कानून है, और तीसरा जो है कि सर्वे से संबंधित क्या प्रावधान था और उससे संबंधित किसी को अगर कोई ग्रीवांस हो तो उसके लिए क्या रेमेडी है, इसके बारे में अगर कोई सर्वे में गलती हो गया तो उसकी क्या प्रक्रिया होगी, कैसे सुधार होगा, कब होगा, कहाँ सूट होगा कि नहीं होगा। तो ये सब यानी कि टोटल चैप्टर वाइज कहें तो बीटी एक्ट का चार चैप्टर जो है, चैप्टर छः, चैप्टर सात, और चैप्टर सात ए और बी, और चैप्टर दस और ग्यारह, इतना चैप्टर जो है समझने लायक आज के तारीख में ज़रूरी है। इस पर एक स्पेशल लेक्चर इसी क्रम में आगे आएगा। अब मैं प्रश्न का उत्तर देना चाहता हूँ, जो प्रश्न इधर आए हैं, रिसेंट प्रश्न आए हैं, और सबका कुछ लोग तो अपना नाम के साथ पता भी दिए हैं। हम सभी से फिर से अनुरोध करते हैं कि अपना नाम और कहाँ स्थान जरूर दें और पेशा भी जरूर दें, ताकि उससे हम समझ सकते हैं। तो एक हैं संजू प्रकाश, इनका एक कोई इनका कमेंट नहीं है, इनका अनुरोध है कि एडवर्स पोजीशन पर कोई लेक्चर दें। तो एडवर्स पोजीशन पर लेक्चर ऑटोमेटिक आएगा। आप पहले का पुराना लेक्चर अगर देखिएगा, खोजिएगा, उसमें भी मिलेगा, और नहीं तो ये लिमिटेशन एक्ट जब आएगा, इसमें भी बीटी एक्ट में भी लिमिटेशन है और एक अलग लिमिटेशन एक्ट है। तो लिमिटेशन एक्ट का मामला है एडवर्स पोजीशन का, और चूंकि ज़मीन पर ही एडवर्स पोजीशन का ज़्यादातर मामला आता है, तो जब बीटी एक्ट का व्याख्यान समाप्त हो जाएगा तो एक अलग से एडवर्स पोजीशन के ऊपर भी लेक्चर आएगा। इसे तब तक आप इंतजार कीजिए और जो लेक्चर आ रहा है श्रृंखला में उसका आप आ, बराबर सुनिए, देखिए और समझिए। उसके बाद एक है मनीष कुमार के नाम से ऊपर में उनका नाम आया है, लेकिन नीचे में उन्होंने परिचय में लिखा है उमेश, नौबतपुर के उमेश।
उमेश जी अगर सुन रहे हो तो ऊपर में मनीष कुमार आया है तो ये हम नहीं समझे कि पहले समझे मनीष जी ने दिया, लेकिन उमेश कुमार नौबतपुर से पूछते हैं कि भावली क्या सरकारी जमीन है? तो हम समझते हैं कि पिछला लेक्चर अगर आप नहीं सुने हैं इसलिए ये प्रश्न कर रहे हैं। अगर पिछला सुने होंगे और समझ गए हो तो इस प्रश्न का आंसर पिछले लेक्चर में दिया हुआ है। भावली का मतलब सीधा हुआ कि जमीन रैयत का है। भावली और नकदी दोनों जमीन रैयत का होता है। भावली जमीन कभी सरकार का नहीं होता है। भावली जमीन अगर जोत रहा था कोई रैयत तो इसका माने है कि वो लगान के रूप में जमींदार को फसल बांट के देता था। आई बता चुके हैं भावली और बटाई एक ही चीज है, तो इसलिए ये जान लीजिए, आपका प्रश्न का उत्तर यही है कि सरकारी जमीन नहीं होता है। उसका तो रंजीत जी, इन्होंने कहाँ से लिखा है ये प्रश्न किया है, रंजीत सिर्फ लिखा है, पेशा भी नहीं लिखा है। इनका प्रॉब्लम है कि रिटर्न जमाबंदी का नकल कहाँ से मिलेगा और कैसे मिलेगा, उसकी प्रक्रिया बताएं। देखिए, रिटर्न जमाबंदी तो आप लोग को बताया गया किसको कहते हैं। जमींदार जमींदारी जाने के बाद अपने जमीन का पूरा ब्यौरा जो उसके जमींदारी के अंतर्गत था, उसका खाता नंबर, प्लॉट नंबर, राजी और रैयत का नाम और कितना मालगुजार इसके साथ लिख के विस्तृत ब्यौरा सरकार के यहाँ जमा किया था। उसी को रिटर्न जमाबंदी कहते हैं। उसी के आधार पर रजिस्टर टू बना और सरकार के पास वही रिकॉर्ड, पहला रिकॉर्ड सरकार के पास वही है जमीन से संबंधित। तो वो ब्लॉक में बना रजिस्टर टू, और ब्लॉक में ही वो रहता है। उसका एक कस्टोडियन इंचार्ज उसका अंचल अधिकारी होता है, लेकिन वो कर्मचारी जिस हलका का है वो हलका का कर्मचारी वो रजिस्टर टू लेके गांव-गांव घूम करके रसीद काटता था पहले। तो इसीलिए वो रोज़ जमा करना और रोज़ लाना संभव नहीं है, तो अपने घर में रखता था, अपने साथ लेके चलता था। और जहाँ जिस गांव में गया वहाँ जिस रैयत के पास बैठ गया या गांव में किसी बड़े किसान के दरवाजे पर बैठ गया और सब लोग को वहीं पर बुला लिया गया या पंचायत भवन में बैठ गया। ये सब व्यवस्था पहले से होते आ रहा है। आज कुछ परिस्थिति बदल गई जो आप लोग जानते होंगे। आजकल कर्मचारी लोग थोड़ा फैशनेबल और एडवांस हो गया है और नाजायज आमदनी होने लगा है, तो वो गांव में नहीं जाता है, ब्लॉक में ही बैठ के काटता है, या क्वार्टर में अपने काटता है, या कहीं अलग से प्राइवेट डेरा लेके एक प्राइवेट ऑफिस बना लिया है। पटना में ऐसी कई घटना हुई, पटना जिला में जो अखबार में भी निकला था, सब कर्मचारी लोग प्राइवेट ऑफिस बना हुए और उसके वजह से दलाल लोग भी अब बहुत से ऐसे हो गए जो प्राइवेट ऑफिस बना के नाजायज काम करने लगे और जाली रसीद काटने लगे और जाली जमाबंदी बनाने लगे। तो ये सब विकृति इधर आई है। इसलिए जानकारी के लिए आप लोग ये भी सावधानी बरतें कि कोई फ्रॉड के आपके साथ तो नहीं कर रहा है और वो एक्चुअली हल्का कर्मचारी है कि नहीं, उसके पास रजिस्टर टू है कि नहीं, उससे मांगिए, देखिए कि भाई मेरा नाम रजिस्टर टू में है कि नहीं और हमको नकल लेना है। तो ये चिरकुट आपको अंचल अधिकारी के कार्यालय में देना पड़ेगा रिटर्न जमाबंदी के लिए, क्योंकि रिटर्न जमाबंदी अंचल अधिकारी के कार्यालय में ही रहता है। और कहाँ से वेरिफिकेशन मिलेगा? वो हर अंचल कार्यालय में एक कंपनसेशन क्लर्क होता है। जब जमींदार रिटर्न जमाबंदी दाखिल किया था तो वो क्षतिपूर्ति कंपनसेशन उसको मिला था। जमींदारी सरकार ले लिया तो उसको क्षतिपूर्ति दिया तो उसका केस बना, केस में नंबर पड़ा और उसी में डिसाइड हुआ कि इसको कितना मुआवजा मिलना चाहिए। तो उसका रजिस्टर ही कंपनसेशन केस रजिस्टर होता है। तो जमाबंदी के नकल लेने के लिए ये जानना जरूरी है कि कौन जमींदार था, कौन तौजीम उसकी जमींदारी थी और वो किस अंचल में पड़ता था। अगर उस जमींदार का एक ही अंचल में था तो अंचल अधिकारी के कार्यालय में कंपनसेशन क्लर्क के पास रिटर्न जमाबंदी रहता है। तो आप अंचल में चिरकुट दीजिएगा तो वहाँ से आपको नकल मिलेगा। दूसरा, अगर कोई ऐसा जमींदार था जिसका दो अंचल में जमींदारी थी तो तब उसका जो है कंपनसेशन एसडीओ कोर्ट से मिला था। एसडीओ कोर्ट माने सब डिविजनल कोर्ट से मिला। तो वहाँ पर डीसीएलआर के ऑफिस में जो कंपनसेशन क्लर्क है वहाँ से मिलेगा। और किसी जमींदार का एक ही जिला के अंदर दो सब डिवीजन में अगर जमींदारी था तो उसका रिटर्न जमाबंदी दाखिल हुआ कलेक्टर के यहाँ, और कलेक्टर चूंकि हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन है तो वो रिकॉर्ड चला गया एडिशनल कलेक्टर के फाइल में, और एडिशनल कलेक्टर के यहाँ जो कंपनसेशन क्लर्क है वहाँ मिलेगा। तो वो नकल लेने के लिए कलेक्ट्री में आपको चिटकुट देना पड़ेगा। तो ये इस आधार पर पता लगाइए पहले कि कंपनसेशन क्लर्क से मिलके अंचल में, डीसीएलआर में या एडिशनल कलेक्टर। अगर किसी जमींदार का दो जिला में है, पटना जिला में भी है, मान लिया गया जिला में जमींदारी था, तो उसका रिटर्न कमिश्नरी में मिलेगा और कमिश्नरी में चिरकुट देना पड़ेगा। ये इसका तरीका है। उसके बाद एक और है प्रश्न, संतोष कुमार, ये अमीन है महाराजपुर के। इनका प्रश्न है बटा जमाबंदी नंबर क्या होता है। इसके पहले हमको याद पड़ता है कि एक श्रोता ने पूछा था, वहाँ पर हम जवाब लिखित शायद दिए हैं जैसा कि हमको याद पड़ता है, या अगर नहीं दिए हैं तो उनके लिए भी यहाँ दोनों चीज जमाबंदी में बटा नंबर, बटा का मतलब है इसे एक के नीचे कोई अंक लिख दिया, एक के नीचे दो लिख दिया तो एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब आधा, हाफ़। अगर एक के नीचे तीन लिख दिया, यानी कि एक को तीन से भागा देना है तो एक तिहाई हो गया। एक के नीचे चार लिख दिया तो एक बटा चार चौथाई भाग हो गया। तो वो बटा गणित में वो टुकड़ा हो गया। कितना टुकड़ा करना है उसको, किसी एक चीज को कितना टुकड़ा करना है, जितना टुकड़ा करना है, यानी कि नीचे का जो है वो भाग का चिन्ह है कि उतना से उसको भाग देना है, यानी कि उतना भाग करना, उतना टुकड़ा करना, उतना पार्ट में बांट देना है। तो इसी पर गणित है, गणित का ही है, और गणित से इसकी गणना होगी गणित के हिसाब से। लेकिन बटा नंबर का कारण क्या है, जमाबंदी का पहले सुन लीजिए। अगर कोई रजिस्टर टू बना है और रजिस्टर टू में एक रैयत का नाम है, तो रजिस्टर टू किसको कहते हैं बता चुके हैं कि एक रजिस्टर है जिसमें हर रैयत को एक पन्ना उसके नाम पर अलाउटेड है, और वो जो पेज का नंबर होता है, जैसे मान लीजिए कि 200 पेज का रजिस्टर है तो सबका एक पेज, दो पेज, तीन पेज, चार पेज ऐसे नंबर है। तो जिस रैयत का नाम पेज नंबर एक पर है तो उसको जमाबंदी नंबर एक बोलेंगे। तो जमाबंदी नंबर माने रजिस्टर टू का पेज नंबर, वो किस रैयत का है। अब वो एक रजिस्टर बना पचपन छप्पन में, वो तीन साल के बाद वो रजिस्टर भर गया मान लीजिए, तो फिर दूसरा रजिस्टर बनेगा, यही नियम था। तो दूसरा रजिस्टर आया तो सेम पेज उसमें होगा कि नहीं होगा, कुछ कर्मचारी लोग पेजिंग उसी तरह से कर दिया, कुछ कर्मचारी ने उसमें बदलाव कर दिया और पुराना नंबर को नीचे में लिख दिया, नया पेज अलाउट कर दिया। मान लीजिए किसी का एक पेज था और नया पेज उसको पाँच बना दिया, तो पुराना पेज को नीचे में बटा में लिख दिया पाँच बटा एक। ऐसा बटा नंबर हो सकता है, कहीं कहीं ये देखा गया है। तो बटा नंबर का दो दो कारण है। एक कारण तो है कि पुराने रजिस्टर का पेज नंबर किसी कारण से चेंज हुआ, बहुत सा कारण है, तो वो इंगित करता है कि पुराने रजिस्टर में ये नंबर था इसका, और आज के रजिस्टर में जो नंबर है ऊपर में है, पुराने का रजिस्टर का नंबर नीचे। उसी तरह से प्लॉट में भी नक्शा में कहीं खतियान में बटा नंबर देखेगा, प्लॉट नंबर 515 बटा 514 मान लीजिए लिखा हुआ है। वो कब होता है, जब सर्वे के समय स्पॉट पर जब नक्शा बन रहा था और उसमें अमीन से जो नक्शा बना रहा था, नाप रहा था, जो कार्यरत वहाँ पर जो सिविल इंजीनियर सर्वेयर जो भी थे, कहीं पर भूल चूक से कोई प्लॉट का नंबर छूट गया, आप एंट्री सब हो गया, आप आगे कोई नंबर नहीं आया, तो छूटा हुआ प्लॉट में बाद में वो बटा नंबर दे दिया जाता था। उससे पता चलता था कि उसके बगल का जो प्लॉट है वही नंबर है। माने कि 514 अगर है तो एक बटा पाँच सौ चौदह कर दिया, या वो प्लॉट जो है छूटा हुआ है और 514 के बगल में है, तो प्लॉट में बटा नंबर इस कारण से पड़ा था, वो गलती को सुधार करने के लिए। और जब मंदी में जिस कारण से पड़ा वो बता चुके थे। उसके बाद एक श्रोता हैं जो लिखते हैं, ये अपना एड्रेस में तो ऊपर में उनका यूट्यूब पर है, दी जॉबलेस केव, अभी नहीं जानते हैं कि क्या है, वो बताएं हमको। और नाम आनंद कुमार लिखते हैं दरभंगा से। वो खतियान में, सीएस खतियान में लिखा हुआ है रैयत फरार कब्जा जमींदार। और फिर लिखते हैं कि 1972 में एक महिला जो रैयत की नतनी थी उसने बेच दिया, तो राइट किसका होगा। तो देखिए, ये पहले के व्याख्यान में बता चुके हैं कि फरार का माने भाग जाना, एब्सकॉन्डर। तो दो तरह से जमींदार के पास जमीन आता था, या तो सरेंडर कर दिया या एब्सकॉन्ड कर गया। एब्सकॉन्डर से तो एब्सकॉन्डर वाला जमींदार ले लिया, जमींदार ले लिया तो ये बता चुके हैं बकास्तु हो गया। तो जब बकास्त हो गया तो जमींदार जिसको बंदोबस्त कर देगा तो उसका हो जाएगा। तो रैयत का नाम तो उसी का रहा, खतियान से तो नाम कटा नहीं। तो जब तक वो नया खतियान नहीं बनेगा, सौ बरस दो सौ बरस, तो वही खतियान चलते आ रहा है, तो उसके कोई मतलब नहीं। जमींदार ने उस महिला को बंदोबस्त कर दिया, जिसको भी बंदोबस्त कर दिया उसी का चीज हो गया। वो महिला मर गई तो उसकी बेटी की हुई, बेटी मर गई तो नतनी की हो गई, और नतनी ने किसी को बेच दिया तो उसका पक्का हो गया। इसलिए वैलिड है, जो भी खरीदा है, या अगर नहीं खरीदा है नतनी का कब्जा है तो नतनी का ही रहेगा, या नतनी से जो खरीदा है उसका हो जाएगा। आर्यन आदित्य, आर्यन आदित्य ने कोई प्रश्न नहीं पूछा है, लेकिन एक सजेशन दिया जिसके लिए धन्यवाद मैं देता हूं। उन्होंने कहा है गूगल एडसेंस एडसे एडसेंस में आप इसको अटैच कीजिए ताकि सर्च इंजन से काम चल लिंक हो सके। तो हमने आज आपके सजेशन के अनुसार से हमने अपना अटैचमेंट उसमें किया है। हमको उतनी जानकारी तो नहीं है, तो आप वेरीफाई करके देखिएगा कि गूगल एडसेंस से अटैच मेरा चैनल हुआ है कि नहीं। आप हमको फिर इसके बारे में लिख करके व्हाट्सएप पर या यूट्यूब पर सूचना दीजिएगा। तो सभी प्रश्नों का मैं उत्तर समाप्त हो गया। और एक व्हाट्सएप के ऊपर एक प्रश्न आया था, वो कागजात भी भेजे हैं बिशुनगंज गया से अजय कुमार। अजय कुमार जी ने कुछ डॉक्यूमेंट दिया है। हालाँकि डॉक्यूमेंट फेंट है और फ़ोटो भी बढ़िया नहीं आया है, स्कैन किया रहता तो पढ़ सकते हैं, फिर भी मैंने मेहनत करके उसको पढ़ा है। पढ़ने से ही पता चलता है कि उस सरकार के द्वारा बंदोबस्त किया गया है। तीन आदमी के नाम से बंदोबस्ती है, तो वो बंदोबस्ती का कागज़ इक्यासी बेरासी का है। तो अगर उस समय से आज तक उनका कब्जा है और रसीद भी उनका कट रहा है, एकदम पक्का वैलिड है, उनका चीज़ है, उनको कोई हटा नहीं सकता है। अगर उसका रसीद नहीं कट रहा है तो बंदोबस्ती के कागज़ में ये देखना चाहिए गौर से, ओरिजिनल में देख के कि उसमें लगान लिखा हुआ है कि नहीं। तो बंदोबस्ती लैंडलेस पर्सन को, जिसको ज़मीन नहीं रहता था, भूमिहीन को, दोनों तरह से होता था, किसी का लगान निर्धारित होता था, किसी का लगान नहीं भी लगता था, यानी कि लगान माफ़ रहता था, रेंट फ्री। तो अगर लगान माफ़ है और कब्जा आपका है तो भी सही है, और अगर लगान लगता था और लगान आप देते आ रहे हैं तो भी सही है। या ऐसा है कि लगान लगता था, शुरू में दिया, बाद में नहीं दिया, तो भी टाइटिल आपका है, आपको कोई हटा नहीं सकता, सरकार ज़्यादा ज़्यादा लगान वसूल सकती है। तो इस प्रकार से जितने भी प्रश्न आए यूट्यूब पर और व्हाट्सएप पर, सबका समाप्त हो जाता है। और आप लोगों से अनुरोध है कि इस चैनल के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जो भी हो आप करते जाएं। हम कोशिश कर रहे हैं सभी प्रश्नों का उत्तर देने का, और ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइबर बढ़ाने का भी प्रयास करें ताकि इसकी उपयोगिता ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हो सके और ये चैनल पहुंच सके, आम जनता को इससे लाभ मिल सके। शुभ रात्रि।